हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका Siddharth online coaching में। आज हमें पढ़ना है polarization of light third unit के अंतर्गत एक और टॉपिक पोलराइड्स। पोलराइड्स क्या होते हैं? तो अब तक हम लोग पढ़ रहे हैं प्रोसेस की अनपोलराइज्ड लाइट को पोलराइज्ड लाइट में कैसे बदला जाता है। तो एक और फिनोमिना है जिसमें पोलराइड्स का यूज किया जाता है। पोलराइजर्स एक डिवाइसेस हैं। तो पोलराइड्स क्या है? पोलराइड्स एक प्रकार की डिवाइस है जो यूज की जाती है अनपोलराइज्ड लाइट को पोलराइज्ड लाइट में बदलने के लिए। तो अगर कहें तो इसका कमर्शियल यूज के लिए उपयोग किया जाता है पोल-, पोलराइड्स का। जो कांच के चश्मे बनते हैं, चश्मों में भी इन्हीं का उपयोग होता है ताकि जो अनपोलराइज्ड लाइट है जिसमें वाइब्रेशंस बहुत ज़्यादा होते हैं उन्हें फिल्टर करके कुछ पर्टिकुलर वाइब्रेशंस को ही एंटर कराया जाए। तो पोलराइड्स क्या है? Polaroids are commercially polarizing devices based on the principle of dichroism. तो डाइक्रोइज्म क्या होता है इसे अगर बात करें तो कुछ पर्टिकुलर क्रिस्टल्स होते हैं जिनमें अगर लाइट इंसिडेंट होती है तो लाइट इंसिडेंट होने के बाद अगर डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल पे लाइट इंसिडेंट होती है तो अब तक हम लोग पढ़ चुके हैं कि डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल्स लाइट को दो बी में स्प्लिट कर देता है, एक ओ रे और दूसरा ई रे। लेकिन डाइक्रोइज्म डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल्स जो होते हैं वो ओ रे और ई रे में से एक रे को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और एक रे को ही पास होने देते हैं, जिसकी वजह से जब उन पे अनपोलराइज्ड लाइट गिरती है तो उसमें से एक ही लाइट मिलती है जो होती है कंप्लीटली प्लेन पोलराइज्ड लाइट। और जो पदार्थ, जो मटेरियल, मतलब जो रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल या जो डबल रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल्स इस फिनोमिना को शो करते हैं उन्हें कहा जाता है उन्हें कहा जाता है डाइक्रोइक। तो यही पूरा प्रोसेस है। तो पोलराइड्स पढ़ने के लिए एक और हमें टॉपिक पढ़-, पढ़ना पड़ेगा कि डाइक्रोइज्म होता क्या है। तो डाइक्रोइज्म क्या होता है कि कुछ डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल्स होते हैं जिन पे जब लाइट इंसिडेंट होती है तो दो भाग में स्प्लिट हो जाती है। वो क्या करते हैं कि जैसे ये हो गया अनपोलराइज्ड लाइट, इस पे इंसिडेंट हुआ, अगर ये डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल है और ये डाइक्रोइज्म है तो इसमें क्या होगा कि इसमें जब ये लाइट इंसिडेंट होगी तो दो पार्ट में स्प्लिट हो जाएगी, एक ओ रे और दूसरा ई रे। ओ रे के vibrations perpendicular to the plane है और ई रे के vibrations parallel to the plane है। ये क्रिस्टल क्या करेगा, ये क्रिस्टल एक वाइब्रेशंस को एब्जॉर्ब कर लेगा और केवल एक वाइब्रेशन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे को ही पास होने दे रहा है, मतलब दोनों में से ओ रे या ई रे में से एक रे को ही पास होने देगा। तो इस प्रकार का जो क्रिस्टल होता है या ये पूरा फिनोमिना होता है उसे कहा जाता है डाइक्रोइज्म, और इस फिनोमिना को जो क्रिस्टल शो करते हैं उन्हें कहा जाता है डाइक्रोइक क्रिस्टल्स। तो अगर पूरा इसके लिए लिख भी दिए कि the property of certain doubly refracting crystals absorbing one of the two rays, मतलब ओ रे और ई में से एक को एब्जॉर्ब कर ले ऐसी प्रॉपर्टी, तो वह गुण जो क्या करे, डबल रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल का वह गुण जो क्या करे, एक रे को इसमें से ऑब्जर्व कर ले, एब्जॉर्ब कर ले, सोख ले उसे, तो द अवशोषित कर ले। तो the property of certain doubly refracting crystals absorbing one of the two rays completely and allowing the other ray to transmit, और दूसरी रे को जो एक बच रही है, एक को एब्जॉर्ब कर ली, अवशोषित कर ली, और जो बच रही है उसे ट्रांसमिट होने दे, इज नोन द डाइक्रोइज्म। तो ये प्रॉपर्टी क्या कहलाती है, dichroism, and that crystals are called dichroic crystals. जैसे टर्मलाइन क्रिस्टल, टर्मलाइन क्रिस्टल क्या करता है, जब इस पे अनपोलराइज्ड लाइट इंसिडेंट होती है तो अनपोलराइज्ड लाइट को, ये डबली रिफ्लेक्टिंग क्रिस्टल है, डबली रिफ्रैक्टिंग क्रिस्टल होने की वजह से ये अनपोलराइज्ड लाइट को दो पोलराइज्ड लाइट में स्प्लिट कर दिया। लेकिन टर्मलाइन क्रिस्टल क्या करता है, इसमें से एक रे को एब्जॉर्ब कर लेता है और एक ही को ट्रांसमिट होने देता है। तो यहाँ से क्या हुआ, यहाँ से एक लाइट बाहर मिल रही है एक्स्ट्राऑर्डिनरी रे, मतलब ये अनपोलराइज्ड लाइट जो थी अब किसमें बदल गई, पोलराइज्ड लाइट में यहाँ पे बदल गई। तो अनपोलराइज्ड लाइट पोलराइज्ड लाइट में बदल गई, किस फिनोमिना के द्वारा, डाइक्रोइज्म फिनोमिना के द्वारा। तो पोलराइड्स में भी यही यूज किया गया। पोलराइड्स क्या है, कॉमर्शियली यूज के लिए इन्हें बनाया गया। ये भी क्या काम करते हैं, पोलराइड्स का भी काम यही है कि अनपोलराइज्ड लाइट को पोलराइज्ड लाइट में बदलना। तो क्या होते हैं ये पोलराइड्स, क्या होते हैं, Polaroids are commercial polarizing devices based on the principle of dichroism. मतलब डाइक्रोइज्म के फिनोमिना पे ये काम करते हैं। मतलब इनमें भी जो मटेरियल होता है वो क्या करेगा, वो दोनों जो स्प्लिटेड बीम्स हैं उनमें से एक को एब्जॉर्ब कर लेगा और एक को ही ट्रांसमिट होने देगा। तो एक को एब्जॉर्ब कर लेगा, एक को ट्रांसमिट होने देगा। तो एक जो जब पूरा लाइट जो इंसिडेंट हो, होगा पोलराइड्स पे वो होगा अनपोलराइज्ड लाइट, और जब इसमें से लाइट बाहर निकलेगी तो वो होगी पोलराइज्ड लाइट। अगर इसके लिए डायग्राम बनाएं पोलराइड्स के लिए, तो पोलराइड को बनाने के लिए हमें क्या काम करना है कि एक थिन लेयर लेते हैं नाइट्रोसेल्यूलोज की। नाइट्रोसेल्यूलोज की एक थिन लेयर ली जाती है, बहुत पतली सी लेयर, इस टाइप से मान लिया गया ये लेयर होगी। फिर उसके बाद इस पे माइक्रो, माइक्रोस्कोपिक या अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक क्रिस्टल्स आयोडोक्विनोलिन सल्फेट के छोटे पार्टिकल्स को अलाइन कर लिया जाता है, एक पंक्ति में व्यवस्थित कर लिया जाता है और पंक्ति में व्यवस्थित किया जाता है इस प्रकार से कि इनके ऑप्टिक एक्सिस एक दूसरे के पैरेलल होते हैं। तो इस प्रकार से इन्हें अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक क्रिस्टल्स को आयोडोक्यूनिन सल्फेट के अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक क्रिस्टल्स को अलाइन कर दिया जाता है इस प्रकार से। तो ये नाइट्रोसेल्यूलोज का एक थिन लेयर हो गया, उसके ऊपर टीनी पार्टिकल, छोटे-छोटे पार्टिकल्स को व्यवस्थित कर दिया गया, यही बनता है polaroid. लेकिन क्या हुआ कि इस पे अगर थोड़ा सा भी फोर्स लगेगा तो थोड़ा सा भी फोर्स लगने की वजह से ये क्या होगा कि ये इधर उधर हो जाएंगे, इनका जो अरेंजमेंट है वो गड़बड़ा जाएगा। इससे बचने के लिए इन्हें दो थिन सीट्स के बीच में पैक कर दिया जाएगा। तो दो थिन सीट्स के बीच में पैक कर लिया जाएगा, वही बनेगा polaroid और इसका यूज कमर्शियल पर्पज के लिए किया जाएगा। तो पूरा लिखते हैं और इसे बनाते हैं कि पूरा इसके बारे में लिखते हैं कि कैसे इसे बनाया जाएगा और कैसा इसका स्ट्रक्चर होगा, फिर इसका क्या यूज होगा और इस कैसे वर्किंग होगा। तो हम लोग समझ गए पोलराइड्स को कैसे बनाना है। पोलराइड्स के लिए नाइट्रोसेल्यूलोज का एक थिन लेयर लिया जाएगा, बहुत हल्की सी परत, ये पूरा लेयर हो गया, नाइट्रोसेल्यूलोज का लेयर हो गया, अल्ट्रा थिन लेयर हो गया। तो नाइट्रोसेल्यूलोज का एक पतली परत, एक झिल्ली टाइप लेके, थिन सीट लेकर इस पे अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक क्रिस्टल्स की जो है कंपाउंड को, मतलब ऑर्गेनिक कंपाउंड जिसका नाम है आइडोसल्फेट क्यूनिन या फिर हर्पेथाइट, इन क्रिस्टल्स को, छोटे-छोटे क्रिस्टल्स को अलाइंड कर दिया जाएगा, एक पंक्ति में व्यवस्थित कर दिया जाएगा, एक पंक्ति में व्यवस्थित कर दिया जाएगा जो इस प्रकार से देखने पर लगेंगे। तो इस प्रकार से इन सबको व्यवस्थित कर दिया जाएगा। अब दिक्कत ये है कि इन्हें थोड़ा सा भी फोर्स लगे, इस पे स्ट्रेन हो, तो ये स्ट्रेन इनमें विकृति आ जाएगी, इनका जो अरेंजमेंट है वो गड़बड़ा सकता है। जिसके लिए क्या किया जाएगा कि इन दोनों को एक ग्लास शीट के अंदर पैक कर दिया जाएगा। अब ग्लास शीट के अंदर पैक कर दिया जाएगा, ये बन जाएगा polaroid. तो इसके लिए पूरा कैसे बनाना ये लिख भी दिए आपको, लिख नोट्स बनाने में आसानी रहेगी कि polaroids are commercial polarizing devices based on principle of dichroism. क्या होता है डाइक्रोइज्म? जब लाइट इंसिडेंट होती है तो दो बीम में स्प्लिट होती है, उसमें से एक को एब्जॉर्ब, अगर जो मटेरियल एब्जॉर्ब कर ले और केवल एक ही को ट्रांसमिट होने दे तो वो मटेरियल कहलाते हैं, ये प्रॉपर्टी कहलाता है डाइक्रोइज्म, और उन मटेरियल्स को कहा जाता है डाइक्रोइक। तो अब उसके बाद in polaroids dichroic crystals are embedded in volatile viscous medium cellulose acetate and crystals, मतलब दूसरे क्रिस्टल कौन से, हर्पेथाइट या फिर आइडोसल्फेट क्यूनाइन के छोटे क्रिस्टल्स आर अलाइंड, मतलब पंक्ति में एक अरेंज कर दिया जाता है, are aligned with their optic axis parallel. तो एक सबका ऑप्टिक एक्सिस पैरेलल रहेगा, इन सबको एक लाइन में अरेंज कर दिया जाएगा।
Crystals are not stable and are affected by slight strain, so they are developed in form of large sheet and mounted between two glass plates. तो इसमें क्या अरेंज किया गया है? Thin sheet of nitrocellulose packed with ultramicroscopic crystal of organic compound iodosulfate quinine, या फिर जिसे कहेंगे, या दूसरा लिया जा सकता है herpettite, with their optic axis all parallel, या with their optic axis parallel to each other. तो इस प्रकार से इन्हें बना लिया गया और दो ग्लास सीट के अंदर इसे रख दिया गया इस प्रकार से। अब इसके वर्किंग की बात करते हैं। अब इसे ग्लास सीट के अंदर रख दिया गया। अब इसके वर्किंग की बात करते हैं तो वर्किंग क्या होगा? वर्किंग ये होगा कि जब, जब इस पे अनपोलराइज्ड लाइट इंसिडेंट होगी, ये मान लिया गया यहाँ से इस प्रकार से अनपोलराइज्ड लाइट इस पे इंसिडेंट हुई, तो जब अनपोलराइज्ड लाइट इस पे इंसिडेंट होगी तो इसमें से पोलराइज्ड लाइट हमें मिलेगी। तो इस प्रकार से बाहर की ओर क्या मिल रहा है हमें, हमें पोलराइज्ड लाइट मिल रहा है। तो अनपोलराइज्ड लाइट जब इस पे इंसिडेंट हो रहा है तो हमें पोलराइज्ड लाइट बाहर की ओर मिल रहा है। यही polaroid का काम है कि अनपोलराइज्ड लाइट को पोलराइज्ड लाइट में बदलना। अब पोलराइड्स को polariser की तरह भी यूज किया जा सकता है और analyzer की तरह भी यूज किया जा सकता है। अब polariser या analyzer की तरह यूज करने के लिए क्या करेंगे कि ये एक polaroid ले लिया गया, पहला polaroid हो गया P1, एक और polaroid ले लिया गया जो है P2, दूसरा polaroid ले लिया गया P2। इसे अगर रफ कर दें तो एक दूसरा polaroid P2 इसके सामने रख दिया गया जिसके एक्सिस भी क्या है, पैरेलल। इसके जो इसके एक्सिस है उसके पैरेलल अगर उसे अलाइन कर दिया गया, उसे भी रख दिया गया, मान ला, मान लिया गया ये दूसरा polaroid यहाँ प्लेस कर दिया गया, ये हो गया P2। ये analyzer की तरह भी काम करेगा क्योंकि ये लाइट को बताएगा कि लाइट जो इस पे इंसिडेंट हो रही है वो पोलराइज्ड लाइट है कि अनपोलराइज्ड लाइट है। तो इस प्रकार से ये फर्स्ट पोलराइज्ड हो गया, ये दूसरा polaroid हो गया। जब इस पे अनपोलराइज्ड लाइट इंसिडेंट होगी तो यहाँ से क्या मिलेगी, पोलराइज्ड लाइट मिलेगी। जब इसमें से ये पोलराइज्ड लाइट निकलेगी तो इन सब का जो अरेंजमेंट है ये पैरेलल प्लेस किया गया। पैरेलल प्लेस करने की वजह से जो इसमें से बीम आउट हो रही है वो बीम इसमें से भी आउट होके इमरजेंट बीम हमें मिल जाएगी और लाइट की मिल जाएगी इंटेंसिटी जो मिल रही थी वहाँ पे वो ही बाहर की ओर मिलेगी, जो इस पे इंसिडेंट है वही बाहर की ओर मिल रही है। तो इसे क्या कहा गया, मतलब कि ये जो है पोलराइज लाइट इस पे इंसिडेंट हो रही है, मतलब यहाँ से पोलराइज लाइट इंसिडेंट हो रही है, इससे अनपोलराइज लाइट इंसिडेंट हो रही है। जब दोनों को इन, इनका अरेंजमेंट एक दूसरे के पैरेलल किया गया तो लाइट की इंटेंसिटी हमें मैक्सिमम मिल रही है। अब क्या हुआ कि ये जो दूसरा सीट है, मान लिया गया इस प्रकार से फर्स्ट polaroid है, ये हो गया फर्स्ट polaroid ये, तो इसे सामने से ऐसे रख दिया गया, इस पे लाइट इंसिडेंट हो रही है अनपोलराइज्ड लाइट को ये किसमें बदल दिया, पोलराइज्ड लाइट में। अब दूसरा ये फर्स्ट polaroid हो गया, दूसरा polaroid ये हो गया, दूसरा polaroid भी इसके सामने ऐसे रखा गया, तो जो इससे इसमें से निकलने वाले वाइब्रेशंस हैं, जो रे हैं, वो आगे की ओर मिलेंगी, तो इस प्रकार से हमें मैक्सिमम इंटेंसिटी मिल रही है। अब अगर इन दोनों को एक दूसरे के परपेंडिकुलर प्लेस कर दिया जाए, मतलब इसे रोटेट कर दिया जाए, इस प्रकार से रख दिया गया, इस प्रकार से, पहले ऐसे थे, इसे 90 डिग्री रोटेट कर दिया गया ऐसे, तो क्या होगा, धीरे धीरे इसकी इंटेंसिटी घटेगी। और इंटेंसिटी घटने के साथ साथ क्या होगा, जब ये ऐसे हो जाएगा इस प्रकार से, तो यहाँ पे लाइट की इंटेंसिटी हो जाएगी जीरो, मतलब कोई लाइट यहाँ से नहीं जा रही है। तो ये दूसरा वाला जो polaroid है वो किस लिए यूज किया जा रहा है, एज एन analyzer यूज किया जा सकता है, ताकि वो बता रहा है कि जो लाइट इस पे इंसिडेंट हो रही है कि पोलराइज्ड लाइट है कि अनपोलराइज्ड लाइट है। इस प्रकार से मान लिया गया फर्स्ट polaroid हो गया और दूसरे वाले को इसके 90 डिग्री पर प्लेस कर दिया गया, ऑप्टिक एक्सिस एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो गए, तो इसमें से जो पोलराइज्ड लाइट मिल रही थी अब इसमें से पास ही नहीं हो पाएगी, तो यहाँ पे हमें मिलेगी जीरो इंटेंसिटी। अतः इसे क्या किया जा सकता है, इसे यूज किया जा सकता है analyzer की तरह भी। तो ये वर्किंग हो गया। वर्किंग क्या होगा, वर्किंग होगा पोलराइड्स का कि जब अनपोलराइज्ड लाइट इस पर इंसिडेंट होती है तो पोलराइज्ड लाइट में बदल जाती है, और दूसरा इसका analyzer की तरह यूज है कि अगर दोनों का ऑप्टिक एक्सिस एक दूसरे के पैरेलल है, मतलब ये एक्सिस एक दूसरे के पैरेलल है, दोनों को पैरेलल प्लेस किया जाए दो पोलराइड्स को, तो अगर इसमें से मैक्सिमम इंटेंसिटी मिल रही है तो इस पर जो लाइट इंसिडेंट हो रही है वो पोलराइज्ड लाइट है। और अगर रोटेट करने पर इंटेंसिटी, जैसे एक ही polaroid से पास किया जाएगा तो कोई इंटेंसिटी में बदलाव नहीं होगा, तो मतलब वो अनपोलराइज्ड लाइट है। अब देखते हैं इसका यूज। पहला उपयोग है इसका लैब में। लैब में जो लाइट प्रोड्यूस होती है तो कोई प्लेन पोलराइज्ड लाइट है तो प्लेन पोलराइज्ड लाइट को प्रोड्यूस करने के लिए भी इसका उपयोग है और उसे एनालिसिस करने के लिए भी कि ये प्लेन पोलराइज्ड लाइट है कि नहीं। तो पहला उपयोग है in laboratory to produce and analyse plane polarised light. दूसरा, दूसरा उपयोग नहीं कह सकते, इसका एडवांटेज कह सकते हैं कि ये चीपर है, निकोल प्रिज्म से ये सस्ता है, इसलिए इसका यूज किया जाता है। तीसरा, तीसरा क्या है, सन ग्लासेस में यूज किया जाता है, क्योंकि जब वेट रोड हो, भीगी हुई सड़क हो या फिर कोई पॉलिश्ड सरफेस हो, वहाँ से जब लाइट रिफ्लेक्ट होकर आंखों पे पड़ती है तो उसकी चमक को कम करने के लिए सन ग्लासेस में उसका उपयोग किया जाता है। तो used in sunglasses to cut off the glare of light reflected from wet roads, polished surface etcetera. चौथा, use to control, control intensity of light, light की इंटेंसिटी को कम करने के लिए या कंट्रोल करने के लिए इन ट्रेन एंड एरोप्लेन्स, तो उसके विंडो में इसे यूज किया जाता है, ट्रेन और एरोप्लेन के विंडो में यूज किया जाता है लाइट की इंटेंसिटी को कंट्रोल करने के लिए। पांचवा, to see the three D picture, जो ग्लासेस होते हैं, polaroid ग्लासेस होते हैं, उनमें थ्री डी पिक्चर देखने के लिए इसे उपयोग किया जाता है पोलराइड्स को। तो पोलराइड्स क्या होते हैं? पोलराइड्स एक डिवाइसेस हैं जो कॉमर्शियली यूज किए जाते हैं अनपोलराइज्ड लाइट को पोलराइज्ड लाइट में बदलने के लिए। तो मिलते हैं दोस्तों अगले video में। THANKS FOR WATCHING.